Hello everyone, welcome to the channel. तो आज से हम स्टार्ट करेंगे FEBRUARY के current affairs compilation. Insights IAS के ये पीडीएफ है, आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं वेबसाइट से, प्रिंट आउट निकाल लीजिए। इस वीडियो के साथ साथ मेन पॉइंट्स को अंडरलाइन करते रहिए। कोई डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। जनवरी तक हम कवर कर चुके हैं, जो भी एक दो वीडियोस दिसंबर की बाकी हैं तो वो काफ़ी जल्द मैं चैनल पर अपलोड कर दूंगी। And due to my own exams जो वीडियोज़ हैं वो थोड़ी डिले हो रही हैं, बट बिलीव मी 25 अप्रैल तक मेरे जो सभी एग्ज़ाम्स हैं वो हो जाएंगे ऑलमोस्ट। एंड, uh, जैसे ही एग्ज़ाम्स होंगे तो 25 अप्रैल टू, uh, 27 जून को हमारा एग्ज़ाम है, तो 25 जून तक सभी वीडियोज़ हम अपनी कंप्लीट करेंगे। तो आपको चिंता करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, चाहे एक ही दिन में दो दो वीडियोज़ अपलोड हों, but I will complete that. इसके साथ साथ आप पहले जो किया हुआ है उसे रिवाइज़ करते रहें। तो ये टेबल ऑफ कंटेंट्स हैं, ये हम नहीं पढ़ेंगे, आप इसको पढ़ सकते हैं अगर आप चाहें तो, अदरवाइज़ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। जैसे जैसे टॉपिक्स आते जाएंगे तो वहीं पर ये टेबल ऑफ कंटेंट्स भी हमारे क्लियर होते चले जाएंगे। सो स्टार्ट करेंगे, जी एस वन से स्टार्ट करेंगे हम। इंडियन कल्चर, हाँ, इसके साथ साथ हम थोड़ा सिलेबस को भी देख सकते हैं। जैसे जो न्यू एस्पिरेंट्स हैं तो ये टॉपिक वाइज सिलेबस गिवन होता है। जैसे आप देखेंगे टॉपिक में तो इंडियन कल्चर के कुछ art forms, literature, architecture from ancient to modern times, तो इस तरीके से टॉपिक जो होते हैं वो सभी इस पीडीएफ में कवर रहते हैं। सो इंपॉर्टेंट पीडीएफ है, रिकमेंडेड है बाय टॉपर से। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं लिंगराज टेम्पल से। काफ़ी टाइम से हम कर रहे हैं एंड, uh, दोबारा से करेंगे, इंपॉर्टेंट है। इसको आप आर्ट एंड कल्चर की मेन बुक से भी थोड़ा बहुत रिवीजन करते रहिए। तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने कुछ इंक्वायरी बिठाने की कोशिश की है, क्योंकि भुवनेश्वर डेवलपमेंट अथॉरिटी ने जो बारहवीं सेंचुरी का जो लिंगराज टेम्पल है उसमें कुछ डेमोलिशन किया। तो इशू क्या था, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो कि, आ, कस्टोडियन है लिंगराज श्राइन का, क्योंकि ancient monuments and archaeological sites and remains act के अकॉर्डिंग जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है उसका कर्तव्य है, एक तरीके से फ़र्ज़ है कि वो टेम्पल्स को क्या करे, सुरक्षित रखे। तो यहाँ पे कुछ डेमोलिशंस की गई एंड वो डेमोलिशंस करने से पहले जो, अ, म्यूनिसिपल ऑफिशियल्स थे उन्होंने परमिशन नहीं ली। तो इस एक्ट के अकॉर्डिंग ये कहा गया है कि मॉन्यूमेंट के आसपास का जो 100 मीटर एरिया होता है वो प्रोहिबिटेड जोन है एंड 200 मीटर एरिया रेगुलेटेड जोन होता है कि वहाँ पे अगर कुछ कंस्ट्रक्शन करनी है, कुछ रिकंस्ट्रक्शन करनी है तो उसके लिए परमिशन लेनी होती है किससे, नेशनल मॉन्यूमेंट अथॉरिटी से and archaeological survey of India से। तो ये परमिशन नहीं ली गई। अब ये टेम्पल के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो लिंगराज टेम्पल जो टेम्पल है वो शिव को डेडिकेटेड है। बनाया किसने था, सोम वंश के किंग जजाति केशरी ने इसको बनाया था। तो वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखिएगा ये नाम। एंड लाल पत्थरों से बना हुआ है, कलिंगा स्टाइल का एक अद्भुत एग्जाम्पल है। नॉर्थ में देखोगे तो बिंदु सागर लेक आपको मिलेगी। इसके अंदर इमेजेस जो हैं, देखिए डेडिकेटेड ज़रूर शिव को है, लेकिन इमेजेस इसके अंदर विष्णु के भी मिलेंगी, क्योंकि जगन्नाथ सेक्ट का यहाँ पे प्रोमिनेंस नज़र आता है। ओके, सो ये ध्यान रखिएगा, बारहवीं सेंचुरी का ये टेम्पल है।
तो ये आप थोड़े से इसके फीचर्स देख सकते हैं, जैसे रेखा दियोल क्या होता है, तो ये जो कर्व्ड होता है ना इसको रेखा दियोल कहते हैं। ये गर्भगृह है जहाँ पर मेन मूर्ति रखी जाती है, ठीक है। ये खकरा दियोला है, ठीक है, ये इसको आप देख सकते हैं थोड़ा सा कर्व्ड है। ये पीधा दियोल है, ये दो जो रखे हुए हैं साथ में, ये मंदिर के पार्ट्स हैं, ठीक है। तो इसको आप थोड़ा आर्ट एंड कल्चर की बुक से साथ साथ में रिवाइज कर लीजिए, तो आपका आर्ट एंड कल्चर के भी काफ़ी टॉपिक्स प्रिपेयर हो जाएंगे। Then देखिए श्री कृष्णा देव राय, तो श्री कृष्णा देव राय के बारे में थोड़ा सा जानते हैं। तो देखिए पहला जो एपिग्राफिकल रेफरेंस है to the date of death of Vijayanagar king Krishna Devaraya has been discovered in Honnenahalli Kanikura in Tumakuru district in Karnataka. तो होने ना हली ये कर्नाटका के अंदर आपको देखने को मिलेगी एंड ये इंस्क्रिप्शन जो है वो कन्नड़ के अंदर मिली है। तो एक कन्नड़ के अंदर एक इंस्क्रिप्शन मिली है, कहाँ मिली है? तुमाकुरु डिस्ट्रिक्ट के अंदर मिली है, जहाँ पे जो विजयनगर के जो किंग थे कृष्णा देव राय, उनकी मृत्यु से रिलेटेड कुछ बातें बताई गई हैं। तो ये कहा गया है उस इंस्क्रिप्शन के अंदर कि कृष्णा देव राय जो थे वो बहुत ग्रेटेस्ट एम्परर थे, इन्होंने साउथ में रूल किया, इनकी डेथ हुई है 17 अक्टूबर 1529 संडे को एंड इस दिन लूनर एक्लिप्स भी होता है। एक विलेज है होनेना हाली तुमाकुरु के अंदर एंड यहाँ पर मीन्स इस टेम्पल, ये जो गांव है इसको गिफ्ट किया गया है ताकि पूजा की जाए गॉड वीरा, वीरा प्रसन्न की, हनुमंत की ऑफ तुमाकुरु। तो इन्होंने इस तरीके से ऐसे टेम्पल गिफ्ट दिया था। आ, तो अब इसके बारे, इनके बारे में थोड़ा जानते हैं। कृष्णा देव राय विजयनगर एम्पायर के ये एम्परर थे जिन्होंने 1509 से लेके 1529 20 साल रूल किया। 1529 में इनकी डेथ हो गई। तुलुव डायनेस्टी से बिलोंग करते थे। इन्होंने कुछ टाइटल्स इनके नाम ध्यान रखिएगा, कन्नड़ राज्य राम रमन, आंध्र भोज, मुरु रेयार गंदा, ठीक है, तो ये इनके नाम हैं। इन्होंने बीजापुर के सुल्तान, गोलकोंडा, बहमनी सल्तनत, राजा ऑफ उड़ीसा को हराया था। एंड इंडियन मैथमेटिशियन जो नीलकंठ सोमायाजी थे वो भी इनके एम्पायर में रहे थे। इनके टाइम पे ही पोर्टुगीज ट्रैवलर्स आए थे, जैसे डोमिंगो पेज आए थे, फर्नाओ नूनीज आए थे, जो कि इनके एम्पायर में भी आए थे। ओके, तो इनको थोड़ा जो मेन पॉइंट्स हैं उनको अंडरलाइन करके रखिए, पीडीएफ ज़रूर निकाल लीजिए अगर आप, आ, थोड़े पेजेस से ही पढ़ने के शौकीन हैं तो पीडीएफ ज़रूर रखिए साथ में एंड उसको रिवीजन करते रहिए साथ साथ में, आ, प्रैक्टिस सेट्स करते रहिए। चलिए अब देखिए नेक्स्ट टॉपिक आप देखेंगे तो टॉपिक है द फ्रीडम स्ट्रगल, उसकी स्टेजेस एंड कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशंस या contributors from different parts of the country. तो चौरी चौरा कांड का, आ, सेंटेनरी सेलिब्रेशंस, क्योंकि 4 फरवरी 2021 में इसके जो हंड्रेड ईयर्स हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे एंड इसी की वजह से महात्मा गांधी ने जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट थी वो भी बंद कर दी थी। तो गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये घटना हुई थी उत्तर प्रदेश के अंदर, काफ़ी सारे प्रोटेस्टर्स ने उस टाइम पे पार्टिसिपेट किया था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में एंड पुलिस के साथ भिड़त होने के कारण, भिड़त होने के कारण इनके ऊपर गोलियाँ चली, चलाई गई थी एक तरीके से। Who open fire and basically यहाँ पे क्या हुआ था कि पुलिस वालों को आ, आ, एक रूम में बंद करके, जेल में बंद करके उनको आग लगा दी थी। तो इस तरीके का एक्ट किया था पुलिस स्टेशन के अंदर। तो इसकी वजह से ही ताकि और हिंसा ना फैल जाए तो महात्मा गांधी ने इस वॉयलेंस को रोकने के लिए आ, क्या किया था, 12 फरवरी 1922 को जो मूवमेंट थी वो रोक दी थी। ये जो एक्ट हुआ था ये 5 फरवरी को हुआ था, ठीक है। एंड जो रिजल्ट आया कि भाई महात्मा गांधी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट बंद कर दी, वो बंद करी 12 फरवरी 1922 को। चलिए अब हम देखते हैं कुछ special features, salient features of Indian society, diversity of India. तो स्पेशल मैरिज एक्ट काफ़ी टाइम से न्यूज़ में बना हुआ है एंड यहाँ पे ये आया था कि अगर देखिए कोई इंटरकास्ट मैरिज करता है तो उनके बारे में एक पेज पे लिख कर सब कुछ एक पेस्ट किया जाता है एंड फिर अगर किसी को कोई दिक्कत होती है तो वो आके वहाँ पे बताते हैं। तो यहाँ पर सेंटर ने एक पिटीशन को रिजेक्ट कर दिया है कि डिसकंटिन्यू नहीं करना है, मतलब ऑब्जेक्शन अगर कोई लाना चाहता है तो वो लेकर आए। तो गवर्नमेंट ने ये कहा इंटेंशन यही है ताकि जो पार्टीज़ के जो इंटरेस्ट हैं वो बने रहें। तो इशू क्या था, जो पिटीशन थी उन्होंने कहा कि जो सेक्शन सिक्स एंड जो सेक्शन सेवन है जहाँ पे ये कहा जाता है कि पब्लिक नोटिस लगाया जाएगा, तो यह अनरीजनेबल एंड आर्बिट्रेरी है। एंड पिटिशनर ने ये भी कहा कि थर्टी डे का जो पीरियड होता है वो जो कपल जो शादी कर रहे हैं उनके जो रिलेटिव्स होते हैं वो भी ऐसा कुछ काम कर सकते हैं कि इनकी मैरिज ना हो, इंटरकास्ट या इंटर रिलीजन मैरिज ना हो। तो स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 का ये अलाउ करता है कि आप मैरिज कर सकते हो बिना किसी रिलीजियस कस्टम्स एंड रूल्स के। तो अलग अलग जाति के अलग अलग रिलीजन के लोग शादी करते हैं। तो ये जो पर्पस है वो यही है कि इंटर रिलीजियस मैरिजेज जो हैं उनको देखा जा सके एंड मैरिज जो है वो एक सेक्युलर इंस्टीट्यूशन बैफ्ट बन सके। तो ये तो ऐसी लाइन्स आप थोड़ी बहुत लिख सकते हैं क्योंकि ये हमें लर्न नहीं करनी, लर्न करने को और भी बहुत कुछ होता है। आप जो मेन पॉइंट्स हैं, जो क्रक्स है उसको समझिए। यहाँ पे सबसे देखिए जो बड़ी दिक्कत है वो तो खैर हम पढ़ेंगे कि क्रिटिसिज्म क्या है। दूसरी चीज़ ये है कि आ, कुछ पर्टिकुलर कास्ट के लिए भी ये है, तो ये हमने पहले पढ़ा था, आई थिंक इसके अंदर आज इसके अंदर नहीं है। तो मेन पॉइंट यही है कि जो ऑब्जेक्शंस हैं वो पार्टीज़ जो हैं उनको नोटिस देना पड़ता है मैरिज ऑफिसर को एंड कम से कम थर्टी डे पहले नोटिस देना पड़ता है। फिर ये जो नोटिस होता है ये मैरिज नोटिस बुक बुक पर आ, लिखा जाता है। फिर जो मैरिज ऑफिसर होता है वो इस नोटिस को पब्लिकली ऑफिस के जो पब्लिक प्लेस होता है वहाँ पे इसे पेस्ट करते हैं कि भाई इस दिन शादी होगी, ये नाम है, ये डेट ऑफ बर्थ है, पेरेंट्स के नाम क्या है, एड्रेस, पिन कोड, ये सब लगाए जाते हैं। किसी को अगर कोई ऑब्जेक्शन है तो वो बता सकता है, अगर किसी को ऑब्जेक्शन नहीं होता तीस दिन के अंदर अंदर फिर मैरिज जो है वो करवा दी जाती है।
अगर ऑब्जेक्शंस होते हैं तो फिर इंक्वायरी होती है। तो क्रिटिसिज्म यही है कि कभी-कभी फैमिली के ही लोग जो हैं वो इस शादी को रोकने के लिए कुछ टैक्टिक्स यूज़ कर सकते हैं, इसमें प्राइवेसी नहीं रहती है। एंड रिलीजियस कन्वर्जन को ये पुश करते हैं कि रिलीजियस कन्वर्ट करके फिर शादी कर लीजिए, क्योंकि जब आप इंटर रिलीजियस करेंगे तो, तो आपको बोर्ड पे आपके नाम वगैरह सब पेस्ट होंगे, तो ये इसके क्रिटिसिज्म रहते हैं। देन देखिए कुछ टॉपिक्स हैं women and women related issues. तो एक नया बिल आया है medical termination of pregnancy amendment bill 2020। तो ये पास हो गया है लोकसभा के अंदर मार्च 2020 के अंदर एंड राज्यसभा के अंदर भी ये आएगा। तो इस बिल में कुछ अमेंडमेंट्स भी हैं जो कि मेडिकल बोर्ड एक गठित किया गया है हर स्टेट एंड यूनियन टेरिटरी के अंदर। बोर्ड जो है वो डिसाइड करेगा कि 24 वीक्स के बाद भी क्या प्रेगनेंसी जो है उसको अबॉर्ट मीन्स करा सकते हैं या नहीं करा सकते। हर बोर्ड के अंदर एक गायनेकोलॉजिस्ट होगा, एक रेडियोलॉजिस्ट होगा, एक सोनोलॉजिस्ट होगा, एक पेडियाट्रिशियन होगा, कुछ मेंबर्स होंगे। तो इशू ये है कि 82% जो, जो बोर्ड जो क्रिएट किया जा रहा है वो अनफेजेबल है, क्योंकि 82% पोस्ट तो वैकेंट ही हैं। तो हम थोड़ा बिल के बारे में देखते हैं। तो बिल के अंदर ये कहा गया है, जैसे देखिए अबॉर्शन जो है एक महीने में चार हफ्ते होते हैं, तो फाइव वीक्स के ना होके अगर कोई सिक्स वीक्स मतलब छः महीने में भी अबॉर्शन कराना चाहता है अपने बच्चे का तो वो करा सके, अगर कोई स्पेशल सिचुएशन रहती है, जैसे किसी के साथ रेप हुआ है या कोई डिफरेंटली एबल पर्सन है, उस बच्चे को नहीं वो आ, संभाल पाएंगे। तो इस बिल के अंदर एक रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर की ओपिनियन की ज़रूरत होगी एंड पहले ट्वेंटी वीक के लिए। साथ ही साथ में अगर twenty two twenty four weeks के लिए अबॉर्शन कराना है तो टू जो मीन्स रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर है उनकी ओपिनियन लेना पड़ेगा। तो ये जो अबॉर्शन लॉ है ये पाँच साल पाँच डिकेड्स पुराना है, पचास साल पुराना है, जहाँ पे ट्वेंटी वीक्स तक अलाउड था। तो अब यही डिमांड की जा रही है कि ट्वेंटी फोर वीक्स तक इसे अलाउड किया जाए। देन देखिए कुछ टॉपिक्स मिलते हैं पॉपुलेशन एंड एसोसिएटेड इशूज से, पावर्टी से एंड डेवलपमेंट इशूज से। तो सेंटर जो है वो सेंसस को पोस्टपोन करने जा रहे हैं 2022 के अंदर, क्योंकि देखिए पहले 2011 में हुआ था, अब 10 साल बाद होने थे, लेकिन इस साल कोरोना की वजह से सोच रहे हैं कि अगले साल इसको किया जाए। तो टू फेजेस के अंदर होगा, एक हाउस लिस्टिंग होगी, एक हाउसिंग सेंसस होगा। अप्रैल से लेकर सितंबर 2020 तक ये होने थे। फिर पॉपुलेशन एन्यूमरेशन होना था 9 फरवरी से 28 फरवरी 2021 तक। जो पहला फेज़ था वो यही था कि भाई जो नेशनल पहला फेज़ होना एंड जो नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर है उनको अब एक तरीके से मीन्स काम करना था, लेकिन पोस्टपोन हो गया पेंडेमिक की वजह से। तो सेंसस क्या होता है, सेंसस तो आपको ज़रूर पता होगा, इतने सारे आंकड़े लर्न करने होते हैं जहाँ पे आपको पॉपुलेशन से रिलेटेड कहाँ पे ज़्यादा पॉपुलेशन है, कहाँ पे जनघनत्व ज़्यादा है और एंड ये सब। तो ये स्टार्ट सबसे पहले किया था लॉर्ड मायो ने एटीन टू के अंदर। एंड जो पहला सिंक्रोनस सेंसस हुआ था वो 1881 के अंदर हुआ था, 10 साल में एक बार होता है। कौन करता है? Office of registrar general and census commissioner, ministry of home affairs के अंदर ये किया जाता है। तो यहाँ पे डेमोग्राफी के बारे में, लिटरेसी, एजुकेशन, कहाँ पे कैसी हाउसिंग है, अर्बनाइजेशन, एससी लोग कहाँ पर ज़्यादा हैं, एसटी कहाँ पे ज़्यादा हैं, लैंग्वेज, ये सब पता चलती है। ऋग्वेद के अंदर भी कुछ इस तरीके का पॉपुलेशन काउंट हुआ था 800 टू 600 बीसी में। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में भी लिखा हुआ है कि पॉपुलेशन का स्टैटिस्टिक्स होना ज़रूरी है ताकि टैक्सेशन के बारे में नॉलेज मिल सके। मुगल किंग जो अकबर थे उन्होंने भी अपनी जो रिपोर्ट थी एन ए अकबरी, उसमें भी कहा था कि पॉपुलेशन से रिलेटेड, इंडस्ट्री से रिलेटेड, वेल्थ से रिलेटेड डाटा होना चाहिए। तो कुछ हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस भी इसका है। देन देखिए UN committee for world food security endorses voluntary guidelines to end hunger. तो पहली बार कुछ गाइडलाइंस आई हैं फूड सिस्टम्स एंड न्यूट्रिशन के ऊपर। कौन लेके आया है? Committee on world food security लेके आए हैं कि कुछ कदम उठाइए ताकि जो आ, हंगर है उसको ख़त्म किया जा सके। तो ये सारे देखिए गुड पॉइंट्स हैं, ये आप मेंस में लिख सकते हैं। सेवन फोकस एरिया है कि गवर्नेंस ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, अच्छा फूड सप्लाई चेन होना चाहिए, सबको बराबर डाइट्स मिलें एंड सस्टेनेबल फूड सिस्टम हो, न्यूट्रिशन नॉलेज सबको होनी चाहिए, विमेन एम्पावरमेंट होना चाहिए, फूड सिस्टम रेजिलिएंट होना चाहिए। तो अगर कोई फूड से रिलेटेड आता है तो ये सेवन एरियाज़ को आप लर्न करके एज इट इज़ मीन्स के आंसर में इनको चिपका सकते हैं, लिख सकते हैं। ठीक है, ऑब्जेक्टिव फोकस यही है कि जो UN decade of action of nutrition है 2016 से 2025, उसके जो इच्छाएँ हैं उनको हम पूरा कर सकें, एक जो सबके पास राइट है एडिक्वेट फूड की वो पूरी हो सके, कुछ प्लानिंग एंड गवर्नेंस इस तरीके से हों कि सभी जो खाना वगैरह बने वो कंज्यूमर्स एंड प्रोड्यूसर्स के अकॉर्डिंग हो, स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स का भी ध्यान रखा जाए। एक कमेटी है वर्ल्ड फूड सिक्योरिटी की एंड यही जो कमेटी है वर्ल्ड फूड सिक्योरिटी की, यही ये गाइडलाइंस लेके आई हैं। ठीक है, तो ये 1974 में बनी थी। मेन एम यही है कि रिव्यू करना, कुछ पॉलिसीज़ बनाना ताकि फूड सिक्योरिटी अचीव हो सके। देन देखिए अर्बनाइजेशन, उनकी कुछ प्रॉब्लम्स एंड कुछ रेमेडीज़ देखेंगे। स्वच्छ आइकॉनिक प्लेसेस, तो कौन-कौन सी सबसे अच्छी जगह है, तो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने 12 साइट्स जो है वो अनाउंस की हैं कि ये स्वच्छ टूरिस्ट डेस्टिनेशंस हैं फेज़ 4 के अंदर। तो देखिए काफ़ी आपको फेमस मिलेंगी, इसमें से काफ़ी जो है वो राजस्थान की है एंड मैं खुद राजस्थान के अंदर रहती हूँ, तो राजस्थान का जो हिस्ट्री है, आर्ट कल्चर वो बहुत वाइड है एंड मेरे राजस्थान से रिलेटेड एग्ज़ाम्स ही हैं, तो इसी वजह से उनकी प्रिपरेशन की वजह से मैं वीडियो जो है वो काफ़ी डिले हो गई। तो पहले मैं आपको थोड़ा राजस्थान के बारे में बताती हूँ। ये कुंभलगढ़ फोर्ट है, ठीक है, जैसलमेर फोर्ट है, रामदेवरा जैसलमेर के अंदर है। तो ये तीनों के तीनों स्वच्छ आइकॉनिक प्लेसेस के अंदर आए हैं। महाराष्ट्र के अजंता केव्स आपको पता होंगे एंड सांची स्तूपा का नाम आपने सुना होगा। गोलकोंडा फोर्ट आपको तेलंगाना के अंदर मिलेगा, सन टेम्पल उड़ीसा के अंदर, रॉक गार्डन चंडीगढ़ के अंदर है, डल लेक जो है जम्मू कश्मीर में है, उत्तर प्रदेश के बांके बिहारी टेम्पल है।
उत्तर प्रदेश का आगरा फोर्ट भी है एंड वेस्ट बंगाल का कालीघाट टेंपल भी है। ठीक है, तो ये आप नेम से ध्यान रखिएगा, ये आप ट्वेल्व के ट्वेल्व देख सकते हैं। एंड इसमें आप ये देख सकते हैं, ये जैसलमेर का फोर्ट है जिसको हम सोनारगढ़ किला भी कहते हैं। ठीक है, एंड ये आप देखेंगे ये रामदेवरा है। रामदेवरा जो टेंपल है वो आपका पड़ता है जैसलमेर के अंदर ही। तो यहाँ पे जो रामदेव जो थे, जैसे संत पीपा जी हो गए, रज्जब जी हो गए, तो ऐसे ही रामदेव जी थे, तो उनका रामदेवरा है जिनको कृष्ण अवतार माना जाता है। ठीक है, तो ये उसके लिए फेमस है। इसके बाद आप देखेंगे तो हमारा आता है कुंभलगढ़ फोर्ट। ये कुंभलगढ़ फोर्ट है, इसके बारे में काफ़ी बड़ी बड़ी बातें कही जाती हैं। एंड जैसे एक पर्सन ने कहा था कि इसकी ऊंचाई इतनी है कि अगर उसको देखें तो सर से पगड़ी गिर जाती है। तो ये कुंभलगढ़ फोर्ट से रिलेट करता है। महाराणा प्रताप का नाम आपने सुना होगा, तो वो सब यहीं पर रहे थे। ठीक है, तो ये आपका हो गया। तो स्वच्छ आइकॉनिक प्लेसेस ये इनिशिएटिव है ministry of drinking water and sanitation का। एंड देखिए अभी हमने पढ़ा मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने ही इन्हें अनाउंस किया है। मेन एम यही है कि स्वच्छता बनाई जा सके। ओके, चलिए नेक्स्ट टॉपिक। तो now we will do the topics of G S two. Topics देख लीजिए, Indian constitution, historical underpinnings, evolution, features, amendments, कुछ specific and significant provisions, basic structure, Indian constitutional scheme का कंपैरिजन करना अदर कंट्रीज के साथ, तो ये सिलेबस में है। फर्स्ट टॉपिक है पुडुचेरी एलजी। तो प्रेसिडेंट जो रामनाथ कोविंद है उन्होंने किरण बेदी को रिमूव कर दिया है एज पुडुचेरी एलजी। पुडुचेरी की लेफ्टिनेंट गवर्नर थी एंड अब इनको हटा दिया गया है किरण बेदी को, जो कि आईपीएस ऑफिसर रही हैं। एंड तेलंगाना के जो गवर्नर है, देखिए हटाया किसने है, प्रेसिडेंट ने। जो तेलंगाना के जो गवर्नर हैं अब उनको एडिशनल चार्ज दिया गया है पुडुचेरी का। किसको दिया गया है, तमिलसाई सौंदरराजन को। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि प्रेसिडेंट कोविंद ने हटाया एंड चार्ज जो है वो गवर्नर को भी दिया जा सकता है ऑफ एलजी। ठीक है, क्योंकि देखिए ये भी गवर्नर ही हैं और ये भी गवर्नर ही हैं। तो जो सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ था 1956, उसमें कहा गया था कि एक गवर्नर को दो स्टेट्स का चार्ज भी दिया जा सकता है। तो पुडुचेरी के जो एलजी हैं उनकी पावर्स क्या हैं एंड क्या सोर्सेज थे, तो आर्टिकल 239 ए के थ्रू यूनियन टेरिटरी पुडुचेरी को गवर्न किया जा रहा था। जो government of union territories act है 1963, ये कहता है कि भाई लेजिस्लेटिव असेंबली होगी पुडुचेरी के अंदर एंड काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होंगे, साथ में जो एडमिनिस्ट्रेशन होगी वो प्रेसिडेंट करेंगे, किसके थ्रू, एलजी के थ्रू। सेक्शन 44 ये कहता है कि जो एलजी है वो अपने डिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग काम कर सकते हैं अगर कुछ लॉ मेकिंग से रिलेटेड बात आती है। एंड काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स भी उनको एडवाइस कर सकते हैं, लेकिन अगर कोई डिफरेंस है तो जो एलजी होंगे या जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं फिर वो अपना जो डिसीजन है वो प्रेसिडेंट को बताते हैं एंड फिर प्रेसिडेंट के अकॉर्डिंग एक्ट करना होता है। सेक्शन 22 में ये लिखा हुआ है कि जो प्रायर सैंक्शन है एडमिनिस्ट्रेटर का वो ज़रूरी होता है अगर कोई भी लेजिस्लेटिव प्रपोजल लेकर आना है, जैसे कोई बिल हो गए या अमेंडमेंट्स हो गए जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स लेके आते हैं, तो ये पॉइंट्स ध्यान रखिएगा। थोड़ा बहुत आप पॉलिटीज़ की लक्ष्मीकांत से भी इसको पढ़ सकते हैं। तो एलजी को कौन अपॉइंट करता है? प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं। कितने टाइम के लिए? फाइव ईयर्स के लिए। तो इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट करते हैं lawyers flag violation of norms in Disha arrest. देखिए एक दिशा रवि जिसको अरेस्ट कर लिया गया था कि क्योंकि इसने टूल किट शेयर की थी। टूल किट बेसिकली क्या होता है कि इस टाइम पे ऐसे पोस्ट करना, यहाँ लिंक शेयर करना, हैशटैग ऐसे लगाना। तो ये जो दिशा थी आ, वो ये इस तरीके से टूल किट इन्होंने शेयर की, तो इसके लिए इनको अरेस्ट कर लिया गया था। तो जो टॉप लॉयर्स हैं उन्होंने कहा कि जो ये क्लाइमेट एक्टिविस्ट हैं इनको अरेस्ट किया गया है इलीगल तरीके से, मतलब गलत तरीके से इनको अरेस्ट किया गया है। दिशा को अरेस्ट किया गया कि इन्होंने टूल किट को एडिट किया क्योंकि फार्मर के प्रोटेस्ट चल रहे थे। एंड जो जो ग्लोबल क्लाइमेट लीडर हैं ग्रेटा थनबर्ग, उन्होंने इनको ये जो टूल किट थी ये फॉरवर्ड की थी। तो इनके ऊपर यही एक तरीके से इल्ज़ाम लगाया गया कि इन्होंने देशद्रोह किया है, ठीक है। तो ये पॉइंट्स थे। तो रूल्स क्या है लॉयर्स के अकॉर्डिंग, हर जो प्रोसेस होती है लॉ की वो इसके अंदर फॉलो नहीं की गई। दिल्ली पुलिस ने कोई गाइडलाइंस फॉलो नहीं की जो सुप्रीम कोर्ट ने Arnesh Kumar versus state of Bihar के अंदर दी थी। सेक्शन 80 जो है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड का, वो ये कहते हैं कि अगर किसी भी पर्सन को अरेस्ट किया जाता है तो उसे मजिस्ट्रेट के सामने लेकर आना होता है एंड अपॉर्चुनिटी नहीं दी गई कि वो अपने अपने कोई लीगल काउंसिल को ले सकें, तो आर्टिकल 22 को भी ब्रीच किया गया है, ठीक है। तो ये सब पॉइंट्स ध्यान रखिएगा। देन देखिए मनी बिल्स क्या होते हैं, तो ये आपने पॉलिटी में भी पढ़े होंगे। तो कांग्रेस ने आ, लिखा है लोकसभा स्पीकर ओम बिरला को कि आ, वो बाईपास ना करें राज्यसभा को by declaring seven key bills including one of the privatisation of two public sector banks. तो पब्लिक सेक्टर बैंक्स के प्राइवेटाइजेशन से रिलेटेड कुछ इश्यूज हैं जिसकी वजह से कांग्रेस जो है वो आ, लिख रहे हैं किसको, लोकसभा स्पीकर ओम बिरला को। तो राज्यसभा के पास देखिए हमें पढ़, हमने पढ़ा हुआ है कि आ, मनी बिल के कंपैरिजन में थोड़ी कम पावर्स होती हैं एंड लोकसभा चाहे तो राज्यसभा की दी हुई अमेंडमेंट्स या उनकी दी हुई जो सलाह है उनको माने या फिर ना माने। तो मनी बिल को डिफाइन किया गया आर्टिकल 110 के अंदर एंड इसके अंदर बेसिकली सेवन फीचर्स हैं, जैसे कहीं पे टैक्स इम्पोज करना है या रेगुलेट करना है, सरकार को कहीं से मनी बोरो करना है, तो ये सेवन पॉइंट थोड़ा ध्यान रखिएगा। विड्रॉ करना है मनी, तो ये सब पॉइंट है। एंड जब भी देखिए कोई डिस्प्यूट होता है कि कोई बिल मनी बिल है या नहीं है, तो किसका डिसीजन फाइनल होता है, लोकसभा स्पीकर का।
देन देखिए पार्डनिंग पावर्स ऑफ प्रेसिडेंट, ये सभी आप पॉलिटी की बुक्स में भी पढ़ सकते हैं एंड उसके साथ ही आप करंट अफेयर्स भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। साथ में आप इनका पीडीएफ निकाल लीजिए, मेरे अकॉर्डिंग तो मेरी यही सलाह है कि आप पीडीएफ रखिए साथ में एंड वीडियो को सुनते जाइए, मेन पॉइंट्स को अंडरलाइन करते जाइए एंड उसे रिवाइज कीजिए। देन आप, अ, क्वेश्चन अटैम्प्ट कीजिए and after 1 month, exact after 1 month हम जो इसकी क्विज है वो भी प्रिपेयर करेंगे। देन देखिए पार्डनिंग पावर्स ऑफ प्रेसिडेंट, तो 12 year old son of Shabnam, ये शबनम वही है जिसने अपने, आ, पूरे फैमिली को मार दिया था, तो उत्तर प्रदेश की अमरोहा से, तो इनके जो बेटे हैं शबनम, उन्होंने प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद को लिखा कि भाई उनकी माँ को माफ़ कर दिया जाए। तो शबनम ने लीगल रेमेडीज़ जो है वो सभी एक तरीके से गवा दी हैं एंड ये फर्स्ट वुमेन है जिनको फांसी की सज़ा सुनाई गई। तो only one in jail in India, the one in Mathura, यहीं पर विमेन कन्विक्ट को फांसी की सज़ा दी जाती है। तो ये 5 पावर्स है प्रेसिडेंट की अंडर आर्टिकल 72, जहाँ पे पार्डन है, कम्यूटेशन है, रिप्रीव है, रिस्पाइट है एंड रेमिशंस है। तो इनको आप याद कर लीजिए। देखिए पार्डन का मतलब होता है बिल्कुल ऐसे बरी कर देना जैसे कि कोई, आ, गुनाह ही नहीं किया हो। कम्यूटेशन का मतलब ये होता है कि सिंपल, मतलब एक टफ पनिशमेंट की जगह सिंपल पनिशमेंट दे देना, ठीक है। तो कम्यूटेशन, कम्यूटेशन का मतलब एक चीज़ की जगह दूसरी कोई देना, एक्सचेंज कर देना, रिप्लेस कर देना टफ पनिशमेंट को स्मॉलर पनिशमेंट से। तो कोई ट्रिक बनाकर लर्न कीजिए या कैसे भी कीजिए, तो कम्यूटेशन का मतलब ये होता है। रिप्रीव का मतलब क्या होता है, थोड़े टाइम के लिए डेथ सेंटेंस को सस्पेंड कर देना, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए आप पार्डन को सस्पेंड कर रहे हैं कि अभी हम माफ़ नहीं कर रहे हैं, अभी थोड़े टाइम के लिए सस्पेंड कीजिए, या पनिशमेंट आपको अगर, आ, कम देनी है तो उसको भी आप थोड़े टाइम के लिए क्या कर रहे हैं, सस्पेंड कर रहे हैं। तो थोड़े टाइम के लिए सस्पेंड करना डेथ सेंटेंस को, उसे क्या कहते हैं, रिप्रीव। रेस्पाइट का मतलब क्या होता है कि भाई कोई लेडी है, अगर मान लीजिए वो प्रेग्नेंट है या कोई और रीज़न की वजह से, कुछ स्पेशल ग्राउंड्स की वजह से अगर कोई कम पनिशमेंट दी जाती है। देखिए कम्यूटेशन के अंदर भी कम पनिशमेंट होती है, रेस्पाइट के अंदर भी कम होती है, लेकिन रेस्पाइट में कोई स्पेशल ग्राउंड होना चाहिए, कम्यूटेशन में कोई स्पेशल ग्राउंड की ज़रूरत नहीं होती। रेमिशन का मतलब होता है जो टाइम पीरियड है सेंटेंस का उसको कम कर देना, करेक्टर को चेंज नहीं करना। जैसे एक साल की सज़ा है तो एक साल की ही रहेगी, मतलब, अ, सज़ा जो है वो टाइम पीरियड के लिए ही रहेगी, लेकिन एक साल की जगह छः महीने की हो जाएगी, तो करेक्टर नहीं चेंज होगा, थोड़ा टाइम पीरियड क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, पार्डन मतलब बिल्कुल माफ़ कर देना, कम्यूटेशन का मतलब, अ, टफ चीज़ को सिंपल बनाना, रिप्रीव का मतलब क्या होता है कि थोड़े टाइम के लिए सस्पेंड करना, रेस्पाइट का मतलब किसी स्पेशल कारण की वजह से उसको कम करना, एंड रेमिशन का मतलब टाइम पीरियड को कम कर देना। एंड देन गवर्नर के पास भी ये पावर्स होती हैं, लेकिन थोड़ी सी लिमिटेड होती है as compare to president. Article 161 जो है वो कुछ पावर्स बताता है गवर्नर के बारे में, लेकिन जो कोर्ट मार्शल के थ्रू अगर कोई पनिशमेंट दी गई है तो प्रेसिडेंट वहाँ पार्डन कर सकता है, लेकिन गवर्नर वहाँ पार्डन नहीं कर सकता, ठीक है। एंड डेथ सेंटेंसेस के अंदर भी प्रेसिडेंट पार्डन कर सकता है, लेकिन गवर्नर डेथ सेंटेंसेस में पार्डन नहीं कर सकता। ओके, तो ये जो पावर है पार्डन की, ये प्रेसिडेंट यूज करता है, लेकिन किसके नाम, किसकी एडवाइस पर? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एडवाइस पर। सुप्रीम कोर्ट ने एक पूर्व सुधाकर केस आया था जहाँ पे कहा था कि अगर पार्डन भी करते हैं प्रेसिडेंट या फिर गवर्नर तो उसमें भी जुडिशियल रिव्यू है, तो ध्यान रखिएगा ये केसेस। देन देखिए Puducherry LG orders floor test. तो ये जो पुडुचेरी की एलजी थे, इन्होंने जो किरण बेदी थे, इन्होंने फ्लोर टेस्ट का ऑर्डर दे दिया था। तो जो न्यूली अपॉइंटेड हैं, नहीं अभी आ, ये वो वाली बात नहीं है, सॉरी फॉर द मिस्टेक। जो न्यूली अपॉइंटेड एलजी हैं, अभी हमने पढ़ा था ना कि ये जो वहाँ के गवर्नर हैं, कहाँ के? तेलंगाना के, तमिलिसाई सौंदरराजन, इन्होंने असेंबली को कहा है कि हाउस जो है वो इकट्ठा हो एंड देखते हैं 22 फैब को जो चीफ मिनिस्टर है वो कॉन्फिडेंस एंजॉय कर पाते हैं या नहीं। ओके, तो ध्यान रखिएगा किरण बेदी अब हट चुकी हैं। तो फ्लोर टेस्ट क्या होता है, जहाँ पे मेजॉरिटी टेस्ट चेक की जाएगी कि भाई चीफ मिनिस्टर के पास मेजॉरिटी है भी नहीं भी, तो गवर्नर उनको कहेंगे कि आप प्रूफ कीजिए। कोalition गवर्नमेंट होती है तो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस मांगा जाता है। तो अगर मेजॉरिटी नहीं हुई, अगर मान लीजिए मेजॉरिटी नहीं हुई तो गवर्नर जो है उनको कह सकते हैं कि भाई आप मेजॉरिटी लेकर आइए। एंड मान लीजिए अगर कुछ लेजिस्लेटर्स एब्सेंट हैं या किसी ने वोट नहीं किया है तो ये जो नंबर्स होंगे ये उन्हीं बेसिस पे कैलकुलेट होंगे, सिर्फ वही एम एल एज जो कि वोट करने के लिए प्रेजेंट हैं। आर्टिकल 75 सबसेक्शन 3 एंड आर्टिकल 164 के अंदर ये लिखा हुआ है, आपने पढ़े होंगे स्टेट लेजिस्लेचर के चैप्टर, पार्लियामेंट के चैप्टर, कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं हाउस ऑफ पीपल को। देन देखिए Jammu and Kashmir delimitation commission, तो जम्मू एंड कश्मीर जो डीलिमिटेशन कमीशन है उन्होंने पहली मीटिंग की एंड फारूक अब्दुल्ला एंड जो दूसरे लीडर्स थे वो प्रेजेंट नहीं थे। तो डीलिमिटेशन कमीशन सेंटर ने इसको इस्टेब्लिश किया। देखिए ये एक बार 1962 में हो चुकी है, 72 में हो चुकी है, 2002 में हो चुकी है, 52 में हो चुकी है। अब 2020 में मार्च 6 को हुई जम्मू कश्मीर के लिए। किस एक्ट के अकॉर्डिंग? 2019 एक्ट के अकॉर्डिंग। यहाँ पे क्या होता है कि अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज के अकॉर्डिंग जो बाउंड्रीज हैं, जो लिमिट्स हैं, वो फिक्स कर देना कि इतनी पर कितनी सीट होंगी। नाउ ये एक हाई पावरफुल कमीशन इसके लिए बैठाई जाती है, डीलिमिटेशन कमीशन या जिसको बाउंड्री कमीशन कहते हैं। एंड इनके जो भी लॉज होते हैं, जो भी रूल्स होते हैं, वो किसी कोर्ट में भी चैलेंज नहीं हो सकते। तो ये डीलिमिटेशन एक्ट 2002 के अकॉर्डिंग ये आ, मतलब कॉम्पोजिशन जो है वो कितना होना चाहिए, थ्री मेंबर्स होते हैं इसके अंदर डीलिमिटेशन कमीशन के अंदर। एंड देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट जो पर्सनालिटीज़ है वो इसके अंदर ली जाती हैं, जैसे कि सुप्रीम कोर्ट के कोई सर्विंग या फिर रिटायर्ड जज हो, चीफ इलेक्शन कमिश्नर या फिर इलेक्शन कमिश्नर। अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर खुद हैं तो वो होंगे, अगर वो नहीं है तो वो किसी इलेक्शन कमिश्नर को नॉमिनेट करेंगे। एंड स्टेट के जो इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं वो इसके एक्स ऑफिशियो मेंबर्स होते हैं। तो इसका कॉम्पोजिशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आर्टिकल 82 में लिखा हुआ है कि पार्लियामेंट जो है हर सेंसस के बाद, जैसे अब 2021 में होना था लेकिन नहीं हो पाया, तो डीलिमिटेशन एक्ट इनैक्ट करना होता है एंड आर्टिकल 170 के अकॉर्डिंग स्टेट्स को, ठीक है। सो ये पॉइंट हो गए। देन देखिए what next in Puducherry as Narayan Swamy loses trust vote. तो कांग्रेस की जो गवर्नमेंट है, कांग्रेस लेड गवर्नमेंट, वो पुडुचेरी के अंदर फेल हो गई। Chief minister V Narayan Swamy, Swami ने, Narayan Swamy, maybe I am pronouncing it wrong, तो इन्होंने अपना रेजिग्नेशन दे दिया एल जी तमिलसई सौंदरराजन को, क्योंकि ये कॉन्फिडेंस को नहीं जीत पाए। तो जो अपोजिशन थी अब वो हो सकता है मिल जाए एंड एक नया सरकार बनाए। एलजी ने कहा है कि अब यहाँ पे प्रेसिडेंट रूल लगना चाहिए। एंड एलजी ने नारायण स्वामी को ये भी कहा कि वो जब तक इलेक्शंस होते हैं तब तक केयर टेकर सीएम बनकर रह सकते हैं। तो आर्टिकल 356 के अंदर लिखा हुआ है कि प्रेसिडेंट के पास पावर है कि अगर वो आ, इन, मतलब जो कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस हैं उन्हें फॉलो नहीं कर पाए तो वहाँ पे प्रेसिडेंट रूल लग जाएगा। ध्यान रखिएगा प्रेसिडेंट रूल को state emergency and constitutional emergency भी कहते हैं, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी इसलिए कहते हैं क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस के अकॉर्डिंग स्टेट नहीं चल पाती। तो यहाँ पे अब कोई काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स नहीं होंगे, गवर्नर ही सारी प्रोसीडिंग्स को हेड करेंगे। एंड जो प्रेसिडेंट रूल है वो अप्रूव कराना होगा पार्लियामेंट से दो महीने के अंदर अंदर। एंड ये जो अप्रूवल है ये सिंपल मेजॉरिटी से हो सकता है। देखिए जैसे हम सोचते होंगे, एंड मैं खासकर पहले सोचती थी कि जो प्रेसिडेंट रूल है वो स्पेशल मेजॉरिटी से पास होना चाहिए, लेकिन जो स्पेशल मेजॉरिटी यहाँ पर नहीं चाहिए होती है, सिंपल मेजॉरिटी चाहिए होती है। वैलिड होती है छः महीने के लिए, अगर उसके बाद बढ़ानी है तो हर छः महीने बाद मीन्स वोटिंग करनी होती है एंड मैक्सिमम जो पीरियड है तीन साल तक इसको एक्सटेंड किया जा सकता है। जो नाउ रिपोर्ट जो है गवर्नर की, तो ये सेम पॉइंट है कि क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग वो नहीं चल पाए एंड वोट ऑफ कॉन्फिडेंस नहीं ले पाए। जो प्रेसिडेंट रूल है उसे प्रेसिडेंट कभी भी हटा सकते हैं, उस टाइम पे पार्लियामेंट अप्रूवल की ज़रूरत नहीं होती। देन देखिए नेक्स्ट टॉपिक्स हैं कुछ फंक्शंस, रिस्पॉन्सिबिलिटीज यूनियन की, स्टेट्स की, कुछ इश्यूज, कुछ चैलेंजेस जो कि फेडरल स्ट्रक्चर से रिलेटेड है, डिवॉल्यूशन ऑफ पावर्स, क्या फाइनेंसेस हैं लोकल लेवल्स को एंड क्या चैलेंजेस हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया कि उत्तर प्रदेश के अंदर प्रेसिडेंट रूल नहीं लगेगा। तो एक पीआईएल आई थी, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन आई थी कि उत्तर प्रदेश के अंदर भी प्रेसिडेंट रूल लगा दो क्योंकि वहाँ पे क्राइम बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी फेल हो गई है। तो उन्होंने कहा कि आप जो अपने पहले क्राइम रिकॉर्ड्स को, कोर्ट ने कहा कि अपने जो क्राइम रिकॉर्ड्स हैं उनकी अच्छे से रिसर्च करके लाइए एंड आपने पिटिशनर ने कहा कि अननेसेसरी किलिंग्स हो रही हैं, एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स हो रही हैं एंड सिचुएशन आ गई है जहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश जो है वो अच्छे से काम नहीं कर पा रही है। तो थोड़ी रिपोर्ट देख लेते हैं। National crime bureau crime report आई थी 2019 में, जहाँ पे उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा क्राइम्स होते हैं अगेंस्ट विमेन। इंडिया के अंदर चार लाख पाँच हज़ार आठ सौ इकसठ केसेस 2019 में आए थे, जिसमें से उत्तर प्रदेश के अंदर fifty nine thousand eight fifty three cases थे। मतलब लगभग लगभग चार लाख छः हज़ार में से सिक्सटी थाउजेंड केसेस जो थे वो उत्तर प्रदेश में थे। उत्तर प्रदेश को मिनी इंडिया भी कहते हैं। एंड प्रेसिडेंट रूल क्या होता है ये हम देखिए अभी पढ़ चुके हैं, तो ये मैं अभी आपको नहीं पढ़ाऊंगी, ये भी मैंने अभी आपको पढ़ाया है। पार्लियामेंट अप्रूवल ये भी मैंने आपको अभी पढ़ा दिया। ओके, सो अब हम इसको दोबारा से नहीं पढ़ेंगे। देन देखिए अर्बन लोकल बॉडीज़ रिफॉर्म्स, तो गोवा एक ऐसी छठी स्टेट बन गई है जिन्होंने अर्बन लोकल बॉडीज़ रिफॉर्म्स जो है वो कंप्लीट कर लिए। अब इनको एडिशनल बोरिंग मिलेगी केंद्र सरकार से 223 करोड़ रुपए की। इससे पहले और पांच स्टेट्स ने अर्बन, अ, लोकल बॉडी रिफॉर्म्स जो है वो कंप्लीट कर लिए। कौन-कौन से हैं? आंध्र प्रदेश के साथ तेलंगाना आप याद रखिएगा, ठीक है। मध्य प्रदेश ध्यान रखिएगा, मध्य प्रदेश से लगता ही है राजस्थान, एंड राजस्थान की सबसे ज़्यादा बाउंड्री मध्य प्रदेश से ही लगती है 1600 किलोमीटर, क्योंकि मैं राजस्थान से बिलोंग करती हूँ, राजस्थान की, अ, करंट अफेयर्स में आता है। फिर आपका है मणिपुर, तो राजस्थान मध्य प्रदेश एक साथ है, आंध्र प्रदेश तेलंगाना एक साथ है, गोवा एंड मणिपुर अलग-अलग है। तो यहाँ पर अर्बन लोकल बॉडीज़ रिफॉर्म्स जो हैं वो पूरे हो चुके हैं। मींस फाइनेंशियल स्ट्रेंथनिंग अब यहाँ पर होगी, अच्छी हेल्थ फैसिलिटीज, सैनिटेशन सर्विसेज यहाँ पे मिलेंगी, एक अच्छा सिविक इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट किया जाएगा। तो जो डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर हैं उन्होंने कुछ रिफॉर्म्स किए, जैसे स्टेट बताएगी कि प्रॉपर्टी टैक्स कितना लगेगा एंड यूज़र चार्जेस कितने होंगे related to water supply, drainage and all. And एक सिस्टम आएगा कि प्रॉपर्टी टैक्सेस के अंदर या यूज़र चार्जेस के अंदर कितना सिस्टमेटिकली पीरियोडिकली टाइम पे इंक्रीमेंट होता रहेगा। तो फोर सिटीजन सेंट्रिक एरियाज हैं। एक तो वहाँ पे one nation one ration card system होगा, ease of doing business reforms वहाँ पे हुए हैं, एंड अर्बन लोकल बॉडी जो है वो वहाँ पे रिफॉर्म्स हुए, पावर सेक्टर रिफॉर्म्स हुए। तो ये फोर सेक्टर हैं, इंपॉर्टेंट है, हो सकता है करंट अफेयर्स में पूछ लिया जाए कि चार चीज़ों के अंदर क्या क्या आता है। तो one nation one ration card आता है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस आता है, अर्बन लोकल बॉडी रिफॉर्म्स आते हैं एंड पावर सेक्टर रिफॉर्म्स आते हैं। देन देखिए नागालैंड असेंबली ने एंड एक पैनल बनाया है नागा पॉलिटिकल इशू से रिलेटेड। तो एक सेवन मेंबर ड्राफ्टिंग कमेटी बनाई है बिकॉज काफ़ी सारे इश्यूज़ हैं, आर्म्ड एक्सट्रीमिज्म होता रहता है क्योंकि काफ़ी हमारे इंडिया के जो, अ, बिल्कुल, अ, राइट साइ-, लेफ्ट साइड में ये पड़ता है, ठीक है, पूर्व की साइड में पड़ता है। तो नागालैंड के अंदर काफ़ी सारे डिकेड से ही प्रॉब्लम चल रही है एंड वहाँ पे, इसाक मुइवा फैक्शन हुआ था किसका, national socialist council of Nagaland का, जिन्होंने सीज फायर डिक्लेयर कर दिया था। फिर काफ़ी सारी देखिए बातचीत की वो भी चली, लेकिन कोई सॉल्यूशन नहीं निकल पाया। फिर फिफ्टींथ अगस्त को एक एग्रीमेंट हुआ कि वहाँ पर कुछ Naga national political groups and centre के बीच में एक एग्रीमेंट बनाया गया कि भाई इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो इशू क्या है, कितना पुराना है? तो इंडिपेंडेंस से पहले देखिए जब ब्रिटिशर्स ने आसाम को एनेक्स किया था 1826 में एंड 1881 में जो नागा हिल्स थे वो भी किसका पार्ट बन गए थे, ब्रिटिश इंडिया का पार्ट बन गए थे। तभी से ही इनका रेजिस्टेंस था। फिर इन्होंने नागा क्लब बना लिया 1918 में, जहाँ पे साइमन कमीशन को भी कहा कि हमें हमारे हाल पर ही छोड़ दो। फिर 1946 में नागा नेशनल काउंसिल बन गई, जिन्होंने कहा कि नागा नागालैंड तो इंडिपेंडेंट स्टेट रहेगा। फिर नागालैंड जो नेशनल काउंसिल है इन्होंने ही अपनी एक सॉवरन नागा स्टेट बना ली, एक रेफरेंडम कंडक्ट किया 1951 में। रेफरेंडम में जहाँ पे लोग वोट करते हैं एंड उन्होंने कहा कि 99% जो है वो यही चाहते हैं कि नागालैंड क्या रहे, इंडिपेंडेंट रहे। इंडिपेंडेंस के बाद 1952 में 22 मार्च को Naga federal government and Naga federal army बनी एंड गवर्नमेंट ने ये कहा कि भाई इंसर्जेंसी को क्रश करते हैं एंड 1958 में आर्म्ड फोर्सेज एक्ट आफ्सपा वहाँ पर लग गया था। चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक्स हैं कुछ separation of powers between various organ, dispute redressal mechanisms and institution से रिलेटेड। तो सबसे पहले है नेशनल कमीशन फॉर एससीज। तो नए चीफ बने हैं नेशनल कमीशन फॉर एससी के, कौन बने हैं? विजय सांपला। तो नाम ध्यान रखिएगा। एंड देखिए ट्रिक से याद करना चाहे तो एस से एस सी ध्यान रख लीजिएगा, एस से सांपला ध्यान रख लीजिएगा, तो थोड़ा बस याद रह जाएगा। तो ये किस क्या होती है national commission for scheduled caste, again polity से आप पढ़ सकते हैं, लेकिन यहाँ पे भी हम पढ़ेंगे। शेड्यूल्ड कास्ट को एक तरीके से मीन्स उनको सेफ्टी प्रोवाइड करना कि उनके कोई जैसे मिनरल्स वगैरह हो गए, उनको उनको आ, आ, ये शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए होता है, लेकिन नेशनल शेड्यूल्ड ट्राइब्स को हम बाद में पढ़ेंगे। तो शेड्यूल्ड कास्ट के लिए क्या है कि इनको एक्सप्लॉयटेशन ना करे कोई, इनकी इनकी डेवलपमेंट हो सके। फिर नेशनल शेड्यूल्ड ट्राइब्स जो है वो भी आ, बने and article three thirty eight A डाला गया उसके लिए। फिर इस अमेंडमेंट के through national schedule for national commission for scheduled caste अलग हो गया and national commission for scheduled tribe अलग हो गए, तो ये दोनों अलग अलग हो गए FEBRUARY 2004 के अंदर। अब इसमें कौन होते हैं? टोटल फाइव होते हैं, एक चेयरपर्सन होता है, एक वाइस चेयरपर्सन होता है एंड तीन अदर मेंबर्स होते हैं and they are appointed by the president by warrant under his hand and seal. Check करिएगा, आई थिंक गवर्नर भी, गवर्नर जो होते हैं ना वो भी by president by warrant under his hand and seal होते हैं। National commission for S C and S T भी क्या होते हैं? President by warrant under his hand and seal. जब वो विजन I S के क्वेश्चंस करते हैं तो उसमें ये बहुत पूछे जाते हैं कि under his hand and seal कौन कौन से हैं, कौन किसको रिमूव करता है। स्टार्टिंग में बहुत कंफ्यूजिंग होता था, लेकिन धीरे धीरे जब आप प्रैक्टिस पेपर्स करते हैं तो फिर लर्न करना पड़ता है। तो ये पॉइंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं।
देन देखिए Karnataka to move Supreme Court against Tamil Nadu project. तो जो कर्नाटका है वो सुप्रीम कोर्ट जाने वाले हैं, जाने वाला है क्यों तमिलनाडु के खिलाफ? क्योंकि वहाँ पे एक रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट, अभी मेंस में भी एक रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट के बारे में पूछा गया था, I think केन बेटवा के बारे में। तो ये चार रिवर, देखिए ये रिवर्स को लिंक इसलिए किया जाता है ताकि मान लीजिए ये रिवर्स हैं, अब इनका पानी यहाँ पे अवेलेबल करा दिया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे उनका पानी जो था वो बुंदेलखंड में अवेलेबल करवाया जा रहा था केन बेटवा का, तो उससे क्या होगा, यहाँ के लोगों को पानी नहीं मिल पा रहा है तो इन रिवर का पानी यहाँ पर पहुँचाया जाता है। तो ये होते हैं रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट। तो कर्नाटका जो है वो अब इसके लिए लड़ाई करने वाला है क्योंकि कावेरी, वेलारू, वैगई एंड गुंडर रिवर जो है इनको इंटरलिंक करने की बात हो रही है। दो सौ बासठ किलोमीटर का ये प्रोजेक्ट है जिसके थ्रू 6300 क्यूबिक फीट जो सरप्लस वाटर होता है बाढ़ के टाइम पे वो उन डिस्ट्रिक्ट्स को दिया जाएगा, स्टेट की साउदर्न डिस्ट्रिक्ट को दिया जाएगा ताकि वहाँ पे ड्रिंकिंग वाटर की जो नीड है वो पूरी करी जा सके। एंड तमिलनाडु ये कोशिश कर रहा है कि वो 45 टी एम सी एफ टी जो पानी है वो खुद यूज़ कर ले। तो कर्नाटका ने कहा है कि ये भाई inter state river water dispute act के अकॉर्डिंग नहीं है, ट्रिब्यूनल डिसाइड करेगा कि कितना मिलेगा। तो ये एक डिस्प्यूट एक्ट बना था inter state water disputes act 1956 में, जिसके अंदर स्टेट गवर्नमेंट जो होती है वो रिक्वेस्ट करती है regarding any water dispute, and central government जो है वो अगर उन्हें लगता है कि भाई ये डिस्प्यूट जो है वो नेगोशिएशंस के थ्रू नहीं सॉल्व हो पा रहा है तो एक वाटर डिस्प्यूट्स ट्रिब्यूनल बनाया जाता है। फिर इसको अमेंड किया गया 2002 में सरकारिया कमीशन की रिकमेंडेशंस पे, एंड कहा गया कि एक साल का टाइम फ्रेम होगा कि जो ट्रिब्यूनल है एंड ये सेटअप किया जाए, एंड तीन साल का टाइम होगा डिसीजन देने के लिए। फिर कुछ प्रोविजंस हैं inter state river water disputes के। एंट्री नंबर 17 जो है स्टेट लिस्ट की, उसमें वाटर सप्लाई स्टेट लिस्ट में आता है water, water supply, irrigation, canal, drainage, embankments, water storage, water power. Union list की एंट्री नंबर 56 में आता है about inter state rivers and their regulation and development. Article 262 में आता है इंटर स्टेट काउंसिल जिसमें बनती है कि अगर कोई डिस्प्यूट होता है तो उनका सॉल्व कराने के लिए इंटर स्टेट रिवर वैली बनेगी एंड पार्लियामेंट जो है वो उसको सॉल्व करने की कोशिश करेगी। तो वाटर किस में आता है? स्टेट लिस्ट में। इंटर स्टेट रिवर्स का रेगुलेशन एंड डेवलपमेंट किस में आता है? यूनियन लिस्ट में। तो ये आप देख सकते हैं ये वो रिवर्स हैं जिसके थ्रू पानी की प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश की जा रही है। चलिए आज हम यहीं तक करते हैं एंड इसके बाद आपको वीडियोस जो है वो regular. Now let's see the topics of parliament and state legislatures, their structure, functioning, conduct of business, powers, privileges and some issues arising out of these. So first है motion of thanks to president's address. तो प्रेसिडेंट एड्रेस देते हैं सबसे पहले, मीन्स एड्रेस करते हैं पार्लियामेंट को, उसके बाद उन्हें मोशन ऑफ थैंक्स दिया जाता है। तो डिबेट हुआ राज्यसभा के अंदर तीन दिन तक कि जो 50 स्पीकर्स हैं 25 पॉलिटिकल पार्टी से वो पार्टिसिपेट करेंगे या फिर नहीं करेंगे। तो मोशन ऑफ थैंक्स हर हाउस के अंदर दिया जाता है, जो रूलिंग पार्टी के एमपीज होते हैं वो देते हैं। एंड इस सेशन के टाइम पे अगर कुछ अमेंडमेंट्स होती है तो वो भी अलाउड होता है।
तो प्रेसिडेंट एड्रेस करते हैं, जॉइंट सिटिंग होती है बजट सेशन के शुरुआत के अंदर, एंड गवर्नमेंट की जो भी अचीवमेंट्स हैं या जो भी पॉलिसीज़ हैं वो सब प्रेसिडेंट जो होते हैं वो वहाँ पर बताते हैं। तो मोशन ऑफ थैंक्स के अंदर अगर अमेंडमेंट करनी है तो प्रेसिडेंट जब एड्रेस कर देंगे तब उसके बाद ही वो वेलकम किए जाते हैं। अमेंडमेंट्स जो होते हैं वो एड्रेस में भी, एड्रेस जो किया है प्रेसिडेंट ने उससे रिलेटेड मैटर में भी हो सकता है एंड कोई और भी हो सकता है। अमेंडमेंट्स जो होती है वो मोशन ऑफ थैंक्स में तभी आती हैं अगर स्पीकर को लगता है कि वो अप्रोप्रिएट है। नाउ लिमिटेशंस क्या है? लिमिटेशंस यही हैं, मेंबर्स जो हैं वो उन मैटर्स को रेफर नहीं कर सकते जो सेंट्रल गवर्नमेंट की डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है एंड जहाँ पर नेम ऑफ प्रेसिडेंट जो है वो ब्रॉट नहीं हो सकता, तो वहाँ के पॉइंट्स के लिए एड्रेस नहीं किया जा सकता, मीन्स वो मैटर्स जो है वो सामने नहीं रखे जा सकते। कुछ प्रोविजंस आर्टिकल 86 एंड आर्टिकल 87 जो सबसेक्शन 1 है दोनों के, एंड जो रूल 16 टू 24 rules of procedure and conduct of business के हैं, यहाँ पे प्रेसिडेंट एड्रेस के बारे में लिखा हुआ है एंड यहाँ पर मोशन ऑफ थैंक्स के बारे में। तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो होते हैं, जो एमपीज होते हैं, वो वोट करते हैं मोशन ऑफ थैंक्स पे एंड दोनों हाउसेस के अंदर ये पास होना ज़रूरी है। अगर ये फेल हो जाते हैं इसका मतलब सरकार गिर भी सकती है। तो मोशन ऑफ थैंक्स को नो कॉन्फिडेंस मोशन की तरह भी माना जाता है। So it was important. Then देखिए ब्रीच ऑफ प्रिविलेज, ये भी हम काफ़ी टाइम से पढ़ रहे हैं। देखिए अगर आप कंटिन्यूअसली वीडियोस को फॉलो कर रहे होंगे तो काफ़ी टॉपिक्स ऐसे हैं जो हम दो साल से कंटिन्यूअसली पढ़ रहे हैं, तो ये आपने देखा भी होगा एंड आप इस चीज़ को प्रेज भी कीजिए क्योंकि काफ़ी मेहनत लगती है वीडियोस बनाने में भी, तो आप ज़रूर एक लाइक बटन दबा सकते हैं। चलिए ब्रीच ऑफ प्रिविलेज, तो बीजेपी के जो एमपी हैं पीपी चौधरी, इन्होंने एक breach of privilege notice issue किया, किसके खिलाफ? तृणमूल कांग्रेस एमपी महुआ मोइत्रा के खिलाफ लोकसभा में, क्योंकि इन्होंने कुछ रिमार्क्स दिए थे पहले जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहे हैं उनके खिलाफ। तो इशू क्या था, जब प्रेसिडेंट एड्रेस पर मोशन ऑफ थैंक्स के बारे में बोलने की बारी आई तो जो महुआ मोइत्रा हैं उन्होंने काफ़ी मीन्स जज के कंडक्ट के बारे में कुछ कहा, तो ये क्वेश्चन उठा कि क्या कंडक्ट ऑफ जज जो है वो डिस्कस हो सकता है फ्लोर ऑफ हाउस पर या फिर नहीं हो सकता। तो आर्टिकल 121 ये कहता है कि आप किसी सिटिंग या किसी फॉर्मर जज के बारे में एलिगेशंस जो है वो नहीं लगा सकते। तो प्रिविलेजेस हैं, पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस होते हैं, ये पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस लेजिस्लेचर्स को मिलते हैं, लेजिस्लेटर्स को प्रोटेक्शन मिलती है एंड uh, कुछ प्रोविजंस हैं कॉन्स्टिट्यूशंस के जो कि प्रिविलेजेस ऑफ लेजिस्लेचर को प्रोटेक्ट भी करते हैं, जैसे आर्टिकल 105 एंड आर्टिकल 194। 105 जो है वो एमपी से रिलेटेड करता है, मींस पार्लियामेंट से रिलेटेड, एंड आर्टिकल 194 स्टेट लेजिस्लेचर से रिलेटेड। तो ब्रीच ऑफ प्रिविलेज क्या नहीं है, तो कोई क्लियर या कोई डिफाइंड रूल्स नहीं है, इसीलिए देखिए डाउट्स भी उठते हैं कि ब्रीच ऑफ प्रिविलेज यहाँ पे एक्टिवेट हो पाएगा या फिर नहीं हो पाएगा। ब्रीच ऑफ प्रिविलेज का मतलब सिंपल ये है, कोई भी ऐसी, अ, तरीका, कोई भी ऐसा एक्ट जिससे हाउस ऑफ स्टेट लेजिस्लेचर के काम करने में कोई रुकावट आई या कोई अपनी ड्यूटी ना कर पाए, तो उसको भी ब्रीच ऑफ प्रिविलेज मान लिया जाता है। एंड अगर आप कुछ ऐसा प्रिंट या पब्लिश कर देते हैं हाउस के करेक्टर या प्रोसीडिंग्स के बारे में, तो वो भी ब्रीच ऑफ प्रिविलेज माना जाता है। नाउ क्या प्रोसीजर है जो फॉलो करना होता है ब्रीच ऑफ प्रिविलेज के अंदर? तो जो लेजिस्लेटिव असेंबली के स्पीकर हैं या लेजिस्लेटिव काउंसिल के जो चेयरमैन होते हैं, वो एक प्रिविलेजेस कमेटी बनाते हैं जिसके अंदर नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं। सबसे पहले तो जो स्पीकर और चेयरमैन है वही डिसाइड करते हैं मोशन के बारे में, एंड अगर उन्हें लगता है कि ये ठीक है तो वो प्रिविलेज कमेटी को फॉरवर्ड कर देते हैं। फिर कमेटी देखती है कि क्या स्टेटमेंट्स ने रियली में स्टेट लेजिस्लेचर या उसके मेंबर्स की इंसल्ट की है या नहीं। तो कमेटी की एक तरीके से क्वासी जुडिशियल पावर्स भी है, वो एक्सप्लेनेशन भी मांग सकते हैं, इंक्वायरी भी कंडक्ट कर सकते हैं एंड रिकमेंडेशन भी दे सकते हैं कि आगे क्या होना चाहिए। So it was important. And देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात ये तो जो ब्रीच ऑफ प्रिविलेज है ये, अ, जैसे, अ, हमने पढ़ा, अ, किसके अगेंस्ट है, एमपीज़ के अगेंस्ट, लेकिन कुछ ब्रीच ऑफ प्रिविलेजेस होते हैं जो कि कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट, अगर कोर्ट की अवमानना होती है तो उसको कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट कहते हैं। तो यहाँ पे एमपी ने मूव किया है तो इसलिए ब्रीच ऑफ प्रिविलेज है। अगर कोर्ट कहता तो कोर्ट ऑफ कॉन्टेम्प्ट हो जाता, कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो जाता। देन देखिए disqualification of seven Nagaland MLAs, तो कोहिमा बेंच, जो गुवाहाटी की कोहिमा बेंच है, उन्होंने दो एप्लीकेशंस को डिसमिस कर दिया। इसे ये जो एप्लीकेशंस थी ये नागा पीपल फ्रंट लेकर आए थे कि, अ, मीन्स जो सेवन हैं मेंबर्स जो हैं वहाँ पे देखिए एमएलए जो है वो सिक्सटी मेंबर नागालैंड असेंबली है कि उसके जो सेवन मेंबर्स हैं उसको सस्पेंड कर दिया जाए, क्योंकि एक रिट पिटीशन भी आई थी। तो इशू ये था 24 अप्रैल 2019 को जो ना-, नागा, अ, पीपल फ्रंट है उन्होंने कहा था कि डिसक्वालीफाई कर दीजिए सेवन सस्पेंडेड एमएलएस को, एंड, ड्यू टू, uh, क्योंकि कांग्रेस कैंडिडेट को इन्होंने सपोर्ट किया 2019 लोकसभा पोल्स के अंदर। एनपीएफ ने जो नेशनल नागा पीपल फ्रंट है उन्होंने कहा कि ये जो सभी सेवन एमएलए हैं इन्होंने जानबूझ के अपनी पार्टी मेंबरशिप दी है, तो इसका मतलब इन पर एंटी डिफेक्शन लॉ लगना चाहिए। लेकिन एमएलएज ने कहा कि जो एनपीएफ का डिसीजन है कांग्रेस कैंडिडेट को सपोर्ट करना वो रीजनलिज्म के प्रिंसिपल के खिलाफ था, इसलिए उन्होंने उसका साथ दिया। एनपीएफ ने कॉन्टेस्ट नहीं किया पोल्स को। तो एंटी डिफेक्शन लॉ यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है जो कि टेंथ शेड्यूल के अंदर लिखा हुआ है। फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1985 के थ्रू ये लाया गया था।
यहाँ पे ये बताया जाता है कि किस तरीके से लेजिस्लेटर्स को डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है on the ground of defection and इसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो प्रिसाइडिंग ऑफिसर की होती है। जो भी डिसीजन होता है वो चेयरमैन या फिर स्पीकर लेते हैं एंड उन्हीं का डिसीजन जो होता है वो फाइनल होता है। ठीक है, डिस्क्वालिफिकेशन कब कब हो सकता है? अगर जान पूछ के वो पॉलिटिकल पार्टी की मेंबरशिप गिव गिव अप कर दे या फिर क्या करें, मीन्स पार्टी की जो डायरेक्शंस दे रही है उसके अकॉर्डिंग काम ना करें एंड अगर मेंबर ने परमिशन ली हुई ली हुई है तो पार्टी जो होती है वो 15 डेज़ के अंदर उन्हें बताना होता है कि अदरवाइज़ वो मेंबर क्या हो जाता है, डिस्क्वालीफाई हो जाता है। अगर इंडिपेंडेंट कैंडिडेट आप मीन्स निर्दलीय लड़ते हैं एंड इलेक्शन के बाद आप कोई पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर लेते हैं तो वो भी डिस्क्वालिफिकेशन होता है। एंड अगर आप नॉमिनेट होकर मीन्स नॉमिनेटेड मेंबर हैं और मेंबर बनने के बाद सिक्स मंथ्स के अंदर अगर आप कोई पार्टी ज्वाइन कर लेते हैं तो भी आप डिफेक्शन के अंदर आ जाते हैं। कौन कौन नहीं आते? अगर आपकी ही पार्टी के टू थर्ड जो मेंबर्स हैं वो मर्जर के किसी और पार्टी के साथ मिलना चाहते हों या जो मीन्स किसी मेंबर ने डिसाइड नहीं किया, nor the members decided to merge nor the ones who stay with the original party, फिर कोई डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होगा। जो प्रेसाइडिंग ऑफिसर का जो डिसीजन है, मीन्स अगर प्रेसाइडिंग ऑफिसर ने जो स्पीकर है या फिर जो आपके आ, क्या हो गए चेयरमैन जो हो गए, ठीक है, स्पीकर हो गए एंड जो आपके चेयरमैन हो गए, तो अगर मान लीजिए ये डिसाइड करते हैं कि भाई ये डिस्क्वालीफाइड है तो इसको रिव्यू भी किया जा सकता है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने कहा था 1992 के अंदर। ठीक है, देन देखिए the doctrine of separation of powers. यहाँ पे doctrine of separation of powers का सिंपल मतलब ये है, एग्जीक्यूटिव का काम एग्जीक्यूटिव करे, जुडिशरी का काम जुडिशरी करे, लेजिस्लेचर का काम लेजिस्लेचर करे, कोई भी एक दूसरे के काम में टांग ना अड़ाए। तो जो लॉ मिनिस्टर रविशंकर प्रसाद हैं उन्होंने कहा कि लोकसभा जो है दैट जस्ट एज इंडिपेंडेंस, वो भी इतनी ही इंडिपेंडेंट है जैसे कि जुडिशरी, एंड ये बेसिक स्ट्रक्चर है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन का कि जो सबकी जो पावर्स हैं वो सेपरेट हैं। तो इशू ये था कि पी I Ls file हो रही थी ऑलमोस्ट हर इशू के ऊपर, तो doctrine of separation of powers यही है कि executive, legislative and judicial powers जो है वो तीनों अलग अलग हैं। एंड ये एक्सप्लिसिटली देखिए कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो क्लियरली डिफाइंड नहीं है। तो कुछ आर्टिकल्स है जो सेपरेशन ऑफ पावर्स को बताते हैं, जैसे आर्टिकल 50 ये कहता है कि जुडिशरी अलग है, एग्जीक्यूटिव अलग है, इट मीन्स दोनों के काम भी अलग अलग हो गए। आर्टिकल 122 एंड 212 ये कहता है कि पार्लियामेंट या लेजिस्लेचर के अंदर कोई भी काम हो रहा है तो वो कोर्ट उसके ऊपर क्वेश्चन नहीं उठा सकती, तो यहाँ पे लेजिस्लेटर्स प्रिविलेजेस एंजॉय करते हैं। सिमिलरली जजेस का जो कंडक्ट है वो भी आप डिस्कस नहीं कर सकते, ये आर्टिकल 121 एंड 2111 में 211 में लिखा हुआ है। आर्टिकल 53 एंड 54 ये कहते हैं कि यूनियन या जो स्टेट की जो एग्जीक्यूटिव पावर है वो प्रेसिडेंट के हाथ में एंड गवर्नर जो होते हैं वो इम्यूनिटी इंजॉय करते हैं सिविल एंड क्रिमिनल लाइबिलिटी से। 361 ये भी कहता है कि प्रेसिडेंट और जो गवर्नर है वो आंसरेबल नहीं है, जो भी काम उन्होंने अपनी पद पे रहते हुए किया है, so they are not answerable to any court, तो कोर्ट यहाँ पे अलग हो जाता है। तो इसी यही इसी को कहते हैं doctrine of separation of powers. ये इस साल से पहले साल मेंस जब पेपर हुआ था मेंस का 2019 में, उसमें ये क्वेश्चन आया था। चलिए अब देखते हैं लीडर ऑफ ओपोजिशन। तो सीनियर कांग्रेस लीडर मल्लिकार्जुन खड़गे ये लीडर ऑफ ओपोजिशन बनने वाले हैं राज्यसभा के अंदर, क्योंकि जो गुलाम नबी आज़ाद है उनका जो टर्म है वो पंद्रह फरवरी को ख़त्म हो रहा है। तो लीडर ऑफ अपोजिशन मतलब जो लार्जेस्ट पार्टी के लीडर होते हैं एंड कम से कम वन टेंथ स्ट्रेंथ होनी चाहिए। ये एक स्टैट्यूटरी पोस्ट है, कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं डिफाइंड नहीं है। Salaries and allowances of leaders of opposition in parliament act 1977 में ये डिफाइंड है। तो इनको शेडो प्राइम मिनिस्टर भी कहते हैं एंड अगर गवर्नमेंट फेल हो जाएगी, फॉल हो जाएगी, तो फिर यही क्या हो जाते हैं, रेडी होते हैं टू टेक ओवर। जो लीडर ऑफ अपोजिशन है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं एंड इनका इंपॉर्टेंट रोल होता है, ये ध्यान रखिएगा। ये तीन सी आपको ध्यान रखने हैं, central vigilance commission, central bureau of commission, central information commission and Lokpal, इसके अंदर अकाउंटेंसी एंड ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए। तो आज की वीडियो हम यहीं तक रखते हैं, बाकी के टॉपिक्स हम कल करेंगे। अगर कोई डाउट रह जाता है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन के अंदर लिखिए एंड अगर कोई सजेशन हो तो वो भी आ, उसका भी मोस्ट वेलकम है। So thank you so much, please like करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें चैनल को। अगर आप फर्स्ट टाइम वीडियोस को देख रहे हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ या एस्पिरेंट्स के साथ आप इस चैनल को ज़रूर शेयर कर सकते हैं। So thank you.